बिल्कुल ठीक होंगे विल्कम बैक टू माई चैनल आज का विलोग जो है ना वो मैंने स्टार्ट किया है मॉर्णिंग से और यह देखें यहां पर ना इतनी जादा पीजन आते हैं और मैंने यहां पर बिर्ड फूड डालना स्टार्ट किया है और लास्ट जो हमारा पिछला घरता वहां पर भी मैं यह सेम एक्टिविटी करती थी यहां पर बिर्ड फूड डालती थी विंडोस के आके तो बहुत सारे बिर्ड आ जाते थे खाना काने के लिए जिसे देखकर बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यह चोटे चोटे एक्ट अला ताला को करती थी लेकिन यहां पर कैबनेट जो है ना वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड है और मेरे पास एक प्रॉपर स्पेस मुझे चाहिए थी जहां पर मैं अपनी सारी पैंट्री जो है ना और्गनाइज करूं तो मुझे यह आइडिया एक आया कि मैं यह जो स्टोरिज बॉक लेकिन नहीं आया तो खैर मैं दुबारा गई हूँ और जाकर मैंने यह तीन का ही सेट जो है ना वो दुबारा से बाई कर लिया और अब यह टोटल मिला के तकरीबं सिक्स ड्रॉर्स का सेट जो है ना वो बन गया है बस यहां पर मैं इन ही को आपस में जो है वो असेंबल क रही थी बस इनको शॉटल एक दूसरे के साथ अटाच करना था और बस एक प्यारस और्गनाइजर जो थाना वो बन गया था अपने नॉर्मली काफी ज़दा मॉल्स में हो रहा है जगा देखे होंगे यह मल्टी परपस के लिए यूज होते हैं और इनकी क्वालिटी काफी ज़दा अच्छी होती है डिफरेंट कलर्स के भी थे लेकिन मैंने यह औरेंज कलर्स चूस किया मुझे बहुत जादा वाइबरेंट सा कलर अच्छा लग रहा था तो जो है ना वो मैंने इसलिए इसको लिया अच्छा आप इसको ना बच्चों के ट्वारे रखने के लिए भी यूज कर सकते हैं और बहुत कम जगा लेते हैं लेकिन मैं फिलहाल अपने स्टोर के उपर फोकस किये वे हूँ आज कल क्योंके मुझे अपने स्टोर को ना और्गनाइज करना था यहापर मैंने आपको बताया था कि मुझे प्रॉपर बड़ा सा स्टोर एक मिला है और उसमें मैंने अपने सारे लगिज बैक्स भी रखवा दिये हैं और इसके इलावा मैंने उस स्टोर में कुछ मैनुल वुडन शेल्फ जो है वो डलवाई है और उनके उपर भी काफी जदा समान जो है वो मेरा आ गया है और अब रह गया था यह पैंट्री का भी रहा इन फ्रीज आइटम की उसके लिए मैं जा रही थी ग्रॉस्ट्री करने के लिए और यहां पर आज मैंने सारी ग्रॉस्ट्री की एक्चुली ग्रॉस्ट्री करने का सबसे बेस्ट टाइम होता है मॉर्निंग टाइम कि आप 10-11 बजे घर से निकले और उस टाइम पर ग्रॉस लाइन डे ले लेती थी या एक आद बार मेरा मॉल जाने का इतफाक हुआ तो मैं बस जरूरत का समान ले आती थी तो आज काफी जदा बल्क में मुझे चीज़ें चाहिए थी तो सभी कुछ यहां पर मैं रीफिल करूंगी अच्छा रमजान को लेकर ना बाज लोगों को कु मैंने सिर्फ वोही चीज़ें अपने पेंट्री में और अपने ज्रॉस्टी में लेकर आयी हूँ जा कि वैसे भी लीखली वीकली ज्रॉस्टी में आती है जा हम यजूर्ग बच्छों के स्कूल के साथ भी बहुत जारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो वीकली बीस्टीielle फर कि खरीद लेती हूँ और मंतली मेरे घर में सिर्फ जो मेजर आइटम्स है ना जैसे आईल है आटा चावल और सर्फ ये चीज़े आती हैं तो मैंने रमजान की ग्रॉस्ट्री में भी यही सब किया है कि मैंने सिर्फ बेसिक चीज़ें जो डेली के डेली यूज होती है ना बस व कुछ चीज़ें ऐसी है जो हमें फ्रीज करके रखनी होती है अपनी सहूलत के लिए ताकि रोजे की हालت में बहुत ज़ादा एफट ना करनी पड़ेँ एफर्ट तो हमें ही करनी होती है लेकिन अगर वो एफर्ट आप अपना पहले कर लेना तो रोजे की हालत में आपको जादा काम नहीं करना पड़ता जैसे कि मैं अपने लिए अगर ये बात सोचू ना कि मुझे रोजे के साथ बच्छों को पिक और डॉप भी देनी है घर का क काम भी करना है और इसके इलावा जो है वो खाना बनाना है अफ्तारी भी है तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो मैंने अपनी लिस्ट में एड़ की है जिने मैं पहले से करूंगी और ताकर ना मेरा काम रमजान में अट लिस्स थोड़ा सा हलका हो जाए नेक्स वीडियो इन्शा अचा मेरे किचन में ना ये जो किचन सॉरी चिकन क्यूब्स है ना ये बहुत ज़दा फ्रीकुरेंटली यूज होते हैं मैं दालों में और पास्ता वगरह में काफी ज़दा यूज कर लेती हूँ और अचा इस वीडियो क्या कुछ पार्ट जो है वो आपको नेक्स वीडि और सबसे ज़दा अच्छी चीज जो मुझे लगी ना वो ये थी कि आप लोगोंने मेरे जो कॉमेंट वगरह किये हैं वो बहुत बहुत अच्छे हैं और उससे मुझे इतनी ज़दा मॉटिवेशन मिली है ना कि मेरा दिल किया है कि मैं और अच्छी तरह से काम करूं खैर पेंट्री यहां पर मैंने सारी समेट ली थी सारा समान अपनी जगों पर रख लिया था और बस अब मैं आ गया हूं खाना बनाने के लिए खाने में मैं बना रही हूं मिक्स वेज़िटेबल्स यानि आलू मतर और गाजरे और बस उसके लिए सबसे पहले मसाला भूनूंग यहां पर भी काफी जादा अच्छा मौसम है अभी तक भी बहुत जादा ठंडी ठंडी हवाय चल रही है शाम को दिन में किसी टाइम गर्मी लगती है लेकिन रात में बहुत अच्छा मौसम हो जाता है बस तो मैंने सोचा कि जाती जाती सद्डियों के एक दफा मिक्स अच्छा मौसम हो जाती है उसमें ट्रमाटर डाले हैं और उसके बाद उसमें सारी डॉडाई स्पैसिस एड़ कर दी हैं नमक, मिर्च और चिली फ्लेक्स डाले हैं धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाला है और हल्दी डाल दी है अच्छा से मिक्स करूंगी और जैसे ही oil separate होगा तो मैं इसमें अपनी जो गाजरे हैं वो add कर दूँगी मेरा ख्याल है कि अब तक हर घर में रमजान की जो थोड़ी थोड़ी सी प्रेप है न वो start हो गई होगी कहीं पर जो है वो grocery start हो गई होगी और कहीं पर रोल समोंसे बना start हो गई होगी होगी लेकिन मैं इस घर फोड़ा सा change किया है सोचा कि और सिर्फ रोल और समोंसे बनाने से हमारा काम असान नहीं होता उसके इलावा भी दो तिन ओकाम जिससे अगर हम कर लेना तो बहुत जादा असानी हो जाती है लाइफ में और बहतरीन होमेकर वही होता है जो अपनी गलतियों से और अपनी तजर्बात से आगे भी कुछ सीखे तो मैंने भी अपनी कुछ सालों की एफर्ट से कुछ बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो सीखी है और उन्हें आइसता मैं अपनी लाइफ में अपनी होम मिकिंग में अपलाय कर रही हूँ और ठेस्थ भी मुझे बहुत बहुत ज़ा अच्छा लगता है यह सब करना है लाइफ में इंप्रूव्मेंट किसको नहीं चाहिए और को नहीं चाता कि हमारी लाइफ जो मजीद ब गए थे और फिर इसमें तकरीपन 3 मैंने handful of dry कसूरी मेथी जो है न वो डाल दी थी फ्रेश भी लोग आड़ करते हैं लेकिन मैंने मैं मैं मोसली इसमें dry वाली कसूरी मेथी ही आड़ कर देती हूं इसकी भी बहुत अच्छी fragrance आती है इतनी अच्छा सा इसका टेस्ट आजाता है कि बिल्कुल भी फिलनी होता कि हमने इसमें फ्रेश वाली मेथी जो है न वो नहीं डाली है उसके बाद मैं आ गई हूं बच्चों को स्कूल से लेने के लिए जो के मेरा सबसे ज़्यादा दिन का एहम दरीन काम होता है उसके बाद मोहमद की बर्ड़े थी कल और में जिस दिन ये मैंने वीडियो बनाई है उससे नेक्स दे मोहमद की बर्ड़े थी और मैं उसके लिए लेकर आई थी ये सब गुली बैक्स जो के उसको स्कूल लेकर जाने थे मोसली मैं ऐसा करती हूं कि चॉकलेट्स बिस्किर्ट्स और जूस बगारा बना देती हूं मोहमद ने जो जो भी यहां पर चूस किया ना मैंने वह सभी चीज़ें उसके गुड़ी बैक्स में एड़ की थी और बच्चों के लिए पता ही क्या एट्रेक्शन है उन्हें अपनी बर्ड़े में के कट करने से ज्यादा खुशी इस बात की होती है कि हमें गुड़ी बैक मोहमद की खुशी से अपन्ताजा लगा सकते हैं कि वह कितना ज्यादा खुश है इतना ज्याद एक्साइट था गुड़ी बैक्स बनाने के लिए और पूरा टाइम इसने मेरे साथ बैठके तो यह बनाए हैं और हर चीज़ प्रॉपर हर इन्वैलप में जो है ना वह वह ब देड़ी तेड़ी पनर तेड़ी प्रामा के लिए्वरा सकते हम फिर सम unhappy हर ईता हैं कि वह वह बनाए हैं कि वहा बसे के में इस बनाता हैं जो है पम प्रुशपी प्रॉपरा हैं प्रॉबर्स के बना ज्यादा फियां कि突़ प्रॉवर만ा हैं यह हैं और सफ जारं ड़वा हैं बस यहां पर हमारे सभी गुड़ी बैक्स बन गे थे गल्स के हमने अलग से बनाए थे और बॉइस के बनाए थे और सभी पाउच जब हमने फिल कर दिये थे इसके बाद मैंने इंको टेप से उपर से न सिक्यूर कर दिया था यहां मोहमद के बाबा उसके लिए सर्प्राइज लिए आफिस से वापसी पे केक लिया थे जो के हमने उसी वक्त इसके लिए कट कर लिया था और बस इस तरहां से हमने इसके चोटी सी एक बर्ड़ी की काफी दब मस्रूफिया थी जिसकी वज़ा से हम एक प्रॉपर बर्ड़ी सी बर्ड़ी नहीं कर सके इस बार बट एनिवे नेक्स टाइम इंशाला और आपको आज का विलोग भी पसंद आया होगा अपनी जरूर याँ दिखेगा और डोंट फोगेट टो सब्सक्राइब माई चैनल आप लोग के सब्सक्राइब के बगार बिल्कुल भी कुछ नहीं हो सकता अपना धेर सारा ख्याल रखें थैंक्स पर वाचिंग